आज है जी ऑयलिंग डे और जिस दिन मैंने अपने सर पे ऑयलिंग करनी होती है ना तो मॉर्निंग में उठते साथ ही मेरा फ़र्स्ट काम होता है कि मैं अपने सर पे ना ऑयलिंग कर लूँ। और ये कोई आम रूटीन वाला सरसों का ऑयल होता है ना, ये वो नहीं है, ये जी हेयर ग्रोथ वाला ऑयल है और इसको आपने ना अपने सर पे मैक्सिमम फोर टू फाइव आवर्स के लिए सर पे लगा रहने देना होता है। जिस दिन मैंने इस ऑयल की अपने सर पे ऑयलिंग करनी होती है ना तो मॉर्निंग में उठते साथ ही मेरा फर्स्ट काम यही होता है कि अपने सर पे मसाज कर लूँ, इसको अच्छे से मैं लगा लूँ, भर भर कर लगा लूँ, ताकि इस ऑयल का जो मकसद है ना मेरे सर पे लगा रहने का वो पूरा हो जाए। और आज मैंने अपने सर के साथ साथ ना सबके सरों पे मैंने ना इस ऑयल का मसाज किया है और अच्छे से खूब सारा मैंने इनको ये लगा कर दिया है। पहले मैंने अपनी कज़न सिस्टर को लगाया, फिर मैंने अपनी नीस को लगाया और एंड पे फिर मैंने अपने सर पे लगा लिया था। और ये ऑयल बहुत बहुत अच्छा है और जहाँ से मैंने ये रिसर्च कर कर मैंने ये ऑयल बनाया है ना, तो आप यकीन करें इसके इतने ज़्यादा बेनिफिट्स हैं कि मैंने अपनी मामा के सर पे पहले लगाया था ये ऑयल और इसकी रेसिपी भी है और मैंने रिकॉर्ड भी किया और मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी इंशाल्लाह। कल कल तक मैं ये शेयर कर दूंगी और आप देखिएगा। मैंने अपने सर पे ऑयलिंग भी कर ली थी और बाकी के भी मैंने सबकी ऑयलिंग कर ली थी और मेरे पास कुछ काम करने को है ही नहीं था क्योंकि मैं अपनी कज़न की तरफ रहने आई हुई थी और अगर मैं घर होती तो मैं कुछ ना कुछ काम करती रहती। मैं बैठ कर वेट करती रही कि कब मेरे चार से पाँच घंटे हो जाएं इस तेल को, तो फिर मैं शावर लूँ। और फिर मैं बैठी हुई थी, फिर मैंने सोचा कि मैं ना बच्चों के कपड़े प्रेस कर लेती हूँ जो उन्होंने पहने थे आज। तो मेरी कज़न मुझे काम करने दे ही नहीं रही थी, तो मैंने कहा मैं तो ऐसे बोर हो जाऊंगी अगर मैं काम नहीं करूंगी तो। और वैसे भी ना मुझे बच्चों के कपड़े प्रेस करने का बहुत ज़्यादा शौक़ है और इस वजह से फिर मैंने सोचा कि मैं ना कपड़े प्रेस करती हूँ बच्चों के भी और अपने भी। और हमेशा की तरह ना मैं अपने जब भी कपड़े प्रेस करती हूँ ना तो मैं बेड पे इस तरह ना एक एक करके ना रख देती हूँ ताकि यहाँ से पकड़ेंगे तो ईजीली ना पहना जाता है। बच्चों के कपड़े प्रेस करने के बाद फिर मैंने अपने भी कपड़े प्रेस किए और उसके बाद फिर मैंने शावर लेना था और मैंने अपने भी कपड़े प्रेस करके ना बेड पे रख दिए। और ये जो ग्रीन कलर का जो काम हुआ पड़ा है ना वो आ, मैंने खुद किया था और बहुत मुश्किल है स्टिचिंग करना कपड़ों की, लेकिन वो भी मुझे आती है। और यहाँ पर जी मैंने शावर ले लिया है और जब ऑयल करने के बाद आप अपने बाल वॉश करती हैं ना तो इतने ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं इस ऑयल से। और ये ऑयल इतना इतना ज़्यादा बेस्ट है कि मैं आपको बता नहीं सकती, लेकिन बता फिर भी रही हूँ आपको।
कि मेरे पहले जो बाल थे ना वो बहुत ज़्यादा छोटे थे। इस तेल को यूज़ करने के बाद मेरे काफ़ी हद तक बाल लंबे हो गए हैं और जो कोई देखता है ना मेरे बालों को तो वो कहता है कि इतने लंबे बाल कैसे हो गए हैं। तो फिर मैं सबको ना इस ऑयल के बारे में बताती हूँ तो माशाल्लाह से सब कहते हैं कि आप हमें भी बना कर दें, हमें भी बना कर दें। तो मुझे काफ़ी ज़्यादा ना ऑर्डर्स आ चुके हुए हैं और मैंने अपनी कज़न को भी ये बना कर दिया था, तभी यहाँ पर ऑयल पड़ा हुआ है। तो फिर मैंने कहा चले मैं भी फ़ायदा उठाती हूँ इस ऑयल का।
अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to another video, another vlog. और I hope आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज का जो व्लॉग है ना वो मैं अपने घर से बिल्कुल स्टार्ट नहीं कर रही हूँ। और मैंने आपको वीडियो में बता दिया होगा कि मैं अपनी कज़न के घर रहने आई हुई हूँ, क्योंकि मैं घर बैठ कर ना बहुत ज़्यादा बोर हो चुकी हुई थी। तो मैंने कहा चले मैं रहने चलती हूँ, इस तरह ये होगा कि माइंड भी फ्रेश हो जाता है। और यूँ अकेले बैठ बैठ कर ना इंसान के दिमाग में बहुत कुछ ऐसा आने लग जाता है जिसका ज़िंदगी में हमारा कोई लेना देना ही नहीं होता। <laughs> तो इस वजह से फिर मैंने सोचा है कि मैं ना अपनी कज़न की तरफ रहने आऊँ। और आज का जो व्लॉग है ना वो यहीं से स्टार्ट होगा, इसी घर से होगा। और मैंने शावर भी ले लिया हुआ है क्योंकि मैंने आज ऑयलिंग की थी। और इस ऑयल के बारे में जो मैंने आपको बताया है ना वो बहुत बेस्ट ऑयल है। और इसकी भी ना छोटी सी रेसिपी है जो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। आप भी इसको बनाएं और अपने छोटे बालों को लंबे ज़रूर कीजिएगा। <laughs> और अभी मैं फ़िलहाल बच्चों को ना एकेडमी छोड़ने जा रही हूँ, क्योंकि मैं जब तक मैं यहाँ पर हूँ ना तो बच्चे कहते हैं कि खाला हमें आप ना एकेडमी छोड़ने जाएँ। तो अभी मैं फ़िलहाल बच्चों को एकेडमी छोड़ने जा रही हूँ। और मेरे देखने वालों को मैं ये ज़रूर कहूँगी कि जो भी मेरी वीडियो को देख रहा है ना वो स्किप करके बिल्कुल मत देखे और एंड तक देखना इस वीडियो को आपने। और अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिए मेरी वीडियो को, ताकि वो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकें। आपके सपोर्ट की सबसे ज़्यादा मुझे ज़रूरत है इस वक्त, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कर कर मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरे व्लॉग्स कैसे लगते हैं। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि जो मेरी वीडियो को देखते हैं और लाइक करते हैं। Thank you.
बच्चों के साथ मिलकर मैंने नमाज़ अदा की है, उसके बाद मैंने फिर थोड़ी सी तस्बीह वगैरह पढ़ी है। और अब मैं बच्चों को अकेडमी छोड़ने जा रही हूँ, क्योंकि बच्चे हैं ना वो मेरे साथ बहुत ना उनका एक बॉन्डिंग, बहुत अच्छी बॉन्डिंग है कि वो कहते हैं कि हमने खाना भी खाला के साथ है और सोना भी खाला के साथ है। <laughs> और सोते वक्त तो ख़ासकर इनकी ना लड़ाई होती है कि हमने ना खाला के साथ सोना है, कोई कहता है कि मैंने खाला के साथ सोना है, तो इस वजह से तो उन्होंने कहा कि आप ना अकेडमी भी हमें ना छोड़ कर आया करें और फिर मामा हमें लेने आ जाया करेंगी। तो मैंने कहा चलो कोई नहीं, पास में ही है, तो फिर मैं छोड़ने चली जाती हूँ उनको। और मैं जब घर आई तो फिर मेरी जो कज़न है ना वो पराठा बना रही थी आलू वाला, क्योंकि दोपहर का टाइम हो चुका हुआ था। और यहाँ पर भी मैंने नाश्ता जो किया था ना वो मैंने लाइट ही किया था, जैसे मैं घर पर करती थी। तो फिर मुझे भूख लग रही थी, थोड़ी थोड़ी लग रही थी, ज़्यादा नहीं लग रही थी। तो फिर उन्होंने मुझे ना पराठा बना दिया और वो खाकर फिर मैं यहाँ पर टीवी देखने लग गई थी, क्योंकि घर पर मैं इतना टीवी नहीं देखती हूँ, यहाँ पर मैं कुछ ज़्यादा ही टीवी देखने लग गई हूँ। और बैठ बैठ कर मैं इतनी बोर हो गई थी ना कि मुझे काम करने की आदत है ना, घर पर भी मैं कोई ना कोई काम करती रहती हूँ सारा दिन ना। तो फिर मैंने कहा कि मैं किचन में जाती हूँ और कुछ देखती हूँ कि मैं कुछ काम कर सकूँ। और काम करने का यहाँ पर ये होता है कि मैं काम करती हूँ ना, मेरी कज़न मुझे बहुत रोकती हैं, इकरा ना करो ना करो। मुझे होता है कि मैं काम करूँ कुछ ना कुछ ना। तो फिर मैंने सोचा कि दस्तरखान पड़े हुए हैं वॉश करने वाले, तो मैंने कहा कि मैं चले मैं कर देती हूँ, चलो मेरी कज़न का भी ना आ, काम यानी आधा हो जाएगा। तो फिर मैंने कहा चलो जैसे मैं घर पर भी वॉश करती हूँ, अगर घर भी होती तो घर पर भी मैंने यही काम करने थे, तो मैं यहाँ पर भी ये काम कर लेती हूँ। मुझे फ़ारिग बैठने की ना आदत नहीं है, फिर इसलिए ना मैं यहाँ पर ना कोई ना कोई काम अपने लिए निकाल लेती हूँ कि मैं अगर फ़ारिग बैठी रही ना तो जब मैं घर जाऊँगी ना तो मुझे ना फ़ारिग बैठने की ना आदत पड़ जाएगी। तो एक साइड पर मेरी कज़न जो है ना वो खाना बना रही थी, तो मैं यहाँ पर अपना काम कर रही थी, अपना काम नहीं कर रही थी, कर उनका ही रही थी। <laughs> और फिर चूल्हे का ये देखें कितना बुरा हाल हो गया था, क्योंकि मैंने रुमाल जो थे ना वो मैंने बॉईल किए थे कुछ उसकी वजह से भी, और कुछ मेरी कज़न ने खाना बनाया तो बहुत ही बुरा हाल हो गया था चूल्हे का। तो फिर मैंने सोचा कि मैं इसको ना साफ़ कर लेती हूँ, साथ ही साथ साफ़ करते रहे ना तो चूल्हे ख़राब नहीं होते हैं और ना ही कोई इतनी मोटी तह जमती है चिकनाई वगैरह की। क्योंकि बाज़वा मैंने देखा है अक्सर लोगों को कि वो चूल्हे वगैरह साफ़ ही नहीं करते हैं और फ्राई भी कर ही जाते हैं साथ साथ चीज़ें, जो नीचे गिर रहा है बस गिर ही जा रहा है, साफ़ ही नहीं करती हैं वो। मंथ में एक बार साफ़ करती हैं तो फिर बाद में शोल्डर लेकर बैठ जाती हैं, जब उन चीज़ को रगड़ती हैं ना फिर उनको होता है कि हमारे शोल्डर में दर्द होने लग गया है, ये है वो है। तो आप पहले ही कर लिया करें रोज़ रोज़, जैसे मैं करती हूँ, अपने घर पर भी मैं करती आई हूँ और यहाँ पर भी मेरी वही रूटीन है जो मेरे घर पर होती है। और आप देखें कि कितना साफ़ लग रहा है। और मैंने चाय भी बनाई है, जब मैंने चूल्हा वगैरह सारा साफ़ कर लिया ना तब मैंने अपनी कज़न को बोला कि ज़रा अब ना ज़रा एहतियात से करना, मैंने इसको साफ़ किया है ज़रा। <laughs> क्योंकि मुझे आदत है कि मैं जो चीज़ सही कर लूँ, अपने हाथों से साफ़ वगैरह कर लूँ ना, तो मैं बहुत एहतियात करती हूँ और सामने वाले को भी कहती हूँ कि ज़रा एहतियात करिएगा। <laughs> मेरी ना स्टार्टिंग से ही यही आदत है कि मैं कुछ भी कर लेती थी ना तो मैं किसी को ख़राब नहीं करने देती थी। वैसे ख़राब होने वाली चीज़ ख़राब तो होती है, लेकिन मैं ख़राब नहीं होने देती थी। मुझे होता था कि मैंने इतनी मेहनत की है तो मेरी इतनी मेहनत वेस्ट जाएगी। घर पर अगर मैं बेड शीट बिछा लेती थी ना तो दिल लगा कर बिछाती थी, तो मैं भाइयों को बैठने नहीं देती थी, ना मैं सोफ़ों पर उनको बैठने देती थी, क्योंकि उनके उसके ऊपर मैंने कवर्स वगैरह डाले होते थे। तो मैं कहती थी कि जैसी चीज़ें मैंने की हैं ना तो ये वैसी ही रहें, ख़राब ना हो। <laughs> तो मुझे भी ना यहाँ पर भी यही आदत है, मैं अगर यहाँ पर कुछ अगर ठीक करती हूँ ना तो मैं बच्चों को कहती हूँ बात सुनो, मैंने ना इनको भी साफ़ किया, ज़रा आराम से बैठना। <laughs> लेकिन क्या करूँ, बच्चे हैं, तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, कर लो, तो मैं ठीक कर लूँगी बाद में। <laughs> अगर मेरे भाई लोग होते ना तो फिर तो मैं उनको बैठने ही नहीं देती। <laughs> जब बच्चे अकेडमी से आ गए तो फिर बच्चों ने ज़िद की कि ना खाला आज हम ना लूडो खेलते हैं। तो मैंने कहा चलें, बच्चे भी ना पढ़ पढ़ कर थक जाते हैं, चलो थोड़ी सी ना चेंजिंग लानी चाहिए, ऐसे बच्चों के साथ ना थोड़ा सा खेल खेलना चाहिए ताकि वो थोड़ा पढ़ाई से थोड़ा सा हट कर ना थोड़ा इंजॉय भी कर सकें। तो बस मैं हम लोग ना लूडो खेल रहे थे, उसके बाद मैंने खाना खा लिया। और ये मेरा अपना घर तो है नहीं कि मैं ना <laughs> खुद खाना बनाती। बस ये बच्चों के साथ मिलकर मैं यहाँ पर खाना खा रही थी। और मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड करती हूँ। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।